अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और आज के इस वीडियो में हम लोग समझेंगे आप लोगों का ट्वेल्थ क्लास का कहकशां बुक का चैप्टर नंबर सिक्स, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इंटरेस्टिंग भी है। इससे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो ये चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसीलिए इंपॉर्टेंट समझते हुए मैं आप लोगों को ये चैप्टर पढ़ा रही हूँ। और आप लोगों का बहुत ज़्यादा कमेंट्स आ रहा था कि जल्दी जल्दी चैप्टर को कंप्लीट करिए। मैं भी देख रही हूँ आप लोगों का ट्वेल्थ क्लास का एग्ज़ाम बहुत ही नज़दीक है और इसीलिए मैं सोच रही हूँ जो सबसे इम्पोर्टेंट चैप्टर है वो पढ़ा दूँ, जिससे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो आप लोग पहले इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चैप्टर पढ़िए, अगर फिर समय बचता है तो मैं बाकी सब चैप्टर भी कंप्लीट करा दूँगी, ठीक है। तो चैप्टर नंबर सिक्स जिसका नाम है baag o bahar, क्या नाम है? baag o bahar। ये बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग चैप्टर है, मज़ा आएगा पढ़कर और इम्पॉर्टेंट भी है, एग्जाम में क्वेश्चन पूछता भी है। ये जो चैप्टर है ये एक दास्तान है, ठीक है। अब आप लोग बोलेंगे कि मैम हम लोग अफसाना जानते हैं, नज़्म जानते हैं, गज़ल जानते हैं, खाका जानते हैं, मजमून भी जानते हैं, लेकिन ये dastankyahai, ठीक है। तो देखिए दास्तान जो होता है ना वो किस्सा और कहानी की तरह ही लिखा जाता है। दास्तान बिल्कुल अफसाना की तरह लिखा जाता है, बस बस फ़र्क सिर्फ इतना होता है कि जो अफसाना यानी कि कहानी लिखा जाता है वो शॉर्ट में लिखा जाता है, जिसको एक ही बैठक में पढ़ा जा सके, ठीक है। लेकिन जो दास्तान होता है ना वो बहुत ज़्यादा तवील होता है, यानी बहुत लंबा होता है। आप लोग सुना है ना, कोई इंसान बोलता है कि वो उसका दास्तान ही सुनाने लगा, मतलब दास्तान मतलब क्या, तवील कहानी, बहुत लंबा कहानी सुनाने लगा, ठीक है। तो दास्तान का मतलब क्या होता है, मतलब दास्तान उस तरह लिखा जाता है कि वो शॉर्ट कट कहानी ना हो, बहुत लंबा हो। किसी के बारे में अगर कहानी आप बता रहे हैं तो वो तवील होना चाहिए। और दास्तान में आ, कोई हकीकत की कहानी नहीं सुनाई जाती है, ना लिखी जाती है, ठीक है। दास्तान में झूठी कहानी होती है और इसमें भूत प्रेत पिशाच जिन्नात के बारे में बात की जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग को दास्तान समझ में आ गया ना कि इसमें भूत प्रेत जिन्नात वगैरह की बात की जाती है और ये कहानी की तरह ही लिखा जाता है, बस लंबा कहानी होता है। क्लियर। तो baag o bahar नाम का जो चैप्टर है ये एक दास्तान है, याद रखिएगा क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन पूछ देता है। किस तरह क्वेश्चन पूछता है कि baag o bahar किसकी सिन्फ है, ठीक है। तो baag o bahar जो है वो दास्तान की सिन्फ है, ठीक है। अब आगे बढ़िए, इस चैप्टर के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, लेकिन सबसे पहले इस चैप्टर के मुसन्निफ़ के बारे में समझिए, राइटर के बारे में। baag o bahar नाम, baag o bahar, सॉरी baag o bahar नहीं होगा, baag o bahar होगा। अब प्रोनाउंसिएशन में थोड़ी सी गलती हो जा रही है तो आप लोग समझ जाइएगा, ठीक है। baag o bahar नाम के चैप्टर के राइटर हैं Meer Aman dehlavi। क्या नाम है मुसन्निफ़ का? Meer Aman dehlavi, ठीक। और इनके बारे में आप लोगों के बुक में कुछ ज़्यादा डिस्कस नहीं हुआ है कि इनकी पैदाइश कब हुई, इनका इंतकाल कब हुआ, ये सारी चीज़ें नहीं दिया है। और एक तरह से ये आप लोगों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है क्योंकि जब दिया ही नहीं है Meer Aman dehlavi के बारे में तो एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछेगा ही नहीं, तो ये आप ले आप लोगों के लिए बहुत खुशी की बात है। Meer Aman dehlavi के बारे में कुछ नहीं दिया है कि उनकी पैदाइश कब हुई, उनका इंतकाल कब हुआ, सिर्फ इतना दिया है कि वो दिल्ली में पैदा हुए। लोगों से पता किया गया तो ये मालूम चला कि जो Meer Aman dehlavi है ना वो दिल्ली में पैदा हुए और वहीं पले बढ़े। और इनका जो तखल्लुस था वो था लुत्फ़, यानी कि जो अपने शेर व शायरी में जो नाम इस्तेमाल करते थे वो क्या था, लुत्फ़ था, ठीक है।
Meer Aman dehlavi 4 मई 1801 को 40 रुपये माहनामा तनख्वाह पर फोर्ट विलियम कॉलेज के हिंदुस्तानी शोबे में मुलाजमत हुआ। ठीक है, जो मी-, Meer Aman dehlavi है ना, उनको 4 मई 1801 को 1801 में 40 रुपये मंथली तनख्वाह मिला। ठीक है, 40 रुपया वो महीना पर क-, फोर्ट विलियम कॉलेज में क्या हो गया, उनका जॉब मिल गया। ठीक है, कौन से कॉलेज में, फोर्ट विलियम कॉलेज में। जिस्मानी, अ, माजूरी से 1806 में उनका सबक दोष भी हो, वो सबक दोष भी हो गए। 1801 में उनका जॉब लगा फोर्ट विलियम कॉलेज में, और फिर उन, मतलब उनका जिस्मानी माजूरी था, मतलब जिस्मी बीमारी था, उनके शरीर में बहुत सारी बीमारी हो गई थी, जिसकी वजह से वो 1806 में उनका रिटायरमेंट हो गया, वो रिटायर हो गए। ठीक है, आगे देखिए, वो फ़ारसी अच्छी जानते थे। ये भी नहीं मालूम चला है कि Meer Aman dehlavi कहाँ तक तालीम हासिल की है, कहाँ तक पढ़े हैं, लेकिन इतना मालूम चला है कि वह फ़ारसी अच्छी जानते हैं और इसीलिए फ़ारसी की मशहूर किताब अखलाकी मोहसनी का उर्दू में तर्जमा, अ, गंज खूबी के नाम से किया है। ठीक है, अ, फ़ारसी का मशहूर किताब है क्या, अखलाकी मोहसनी, जिसको उर्दू में ट्रांसलेट किए हैं Meer Aman dehlavi, और जो उर्दू में ट्रांसलेट किया हुआ है वो इस, अ, इस किताब का वो उसका नाम क्या रख दिया गया है, गंज खूबी। ठीक है, मशहूर ये फ़ारसी का किताब है अखलाक खूबी, सॉरी अखलाक मोहसनी, और इसका क्या है, उर्दू में ट्रांसलेट कर दिए Meer Aman dehlavi, तो उस किताब का क्या नाम रख दिया गया, गंज खूबी। ठीक है, आगे बढ़िए, मीर अमन की शोहरत जिस किताब से है वह baag o bahar है। देखिए, Meer Aman dehlavi जो है वो जिस चीज़ से, जिस किताब से वो फेमस हो गए, वो किताब कौन है, वो baag o bahar है। ठीक है, baag o bahar नाम का जो ये किताब है इसी से ये फेमस हो गए। ठीक है, जो फोर्ट विलियम कॉलेज में लिखी गई और 1804 में कलकत्ता के हिंदुस्तानी छापाखाना में ताबा हुई। ठीक है, यानी कि ये जो baag o bahar नाम का जो चैप्टर है जो आप लोगों को पढ़ना है, और ये एक मतलब आप लोगों का एक दरवेश है, एक हिस्सा आप लोगों को पढ़ाया जाएगा। baag o bahar पूरा एक किताब है जिसको 4 दरवेशों में लिखा गया है। कितने दरवेशों में, 4 दरवेशों में आप लोग खंड समझ सकते हैं। तो आप लोगों का ये जो baag o bahar आप लोगों को चैप्टर पढ़ना है, ये उसी किताब का एक खंड पढ़ना है, एक दरवेश पढ़ना है, जो कि चौथा दरवेश आप लोग पढ़ेंगे इस चैप्टर में। ठीक है, तो ये जो baag o bahar नाम का, अ, किताब है इसको फोर्ट विलियम कॉलेज में ही Meer Aman dehlavi ने लिखा था, और इसका जो मतलब क्या हुआ, प्रकाशित हुआ ये जो किताब, वो 1804 में हुआ था। कहाँ पर, कोलकाता के हिंदुस्तानी छापाखाने में, ये याद रखना है। ठीक है, Meer Aman dehlavi जो है वो baag o bahar chahardarvesh का तर्जुमा है। देखिए, baag o bahar नाम का जो किताब है ना, वो chahardarvesh का तर्जुमा है, जिसको मीर अमन ने जॉन गिलक्रिस्ट की ख्वाहिश पर, अ, की, जो कि 4 दरवेशों में है। देखिए, ये जो chahardarvesh नाम का एक किताब था जो कि दूसरी ज़ुबान में, दूसरी भाषा में लिखा गया था, उसको amir khushru ने लिखा था। कौन लिखे थे? amir khushru. chahardarvesh नाम का किताब जो कि दूसरी भाषा में लिखा गया था। अब उसको chahardarvesh की किताब को उर्दू में ट्रांसलेट कर दिए Meer Aman dehlavi। किसके कहने पर? जॉन गिलक्रिस्ट के कहने पर। उस chahardarvesh नाम के किताब को उर्दू में ट्रांसलेट कर दिए, और जो उर्दू में ट्रांसलेट किया हुआ वो किताब हुआ उसी का नाम रख दिया गया क्या, baag o bahar। ठीक है, तो baag o bahar नाम का जो किताब है वो chahardarvesh का उर्दू में तर्जमा किया हुआ है। ठीक है, chahardarvesh जो किताब है उसका उर्दू में ट्रांसलेट किया हुआ किताब कौन है, baag o bahar, जिसको किसने किया है, Meer Aman dehlavi ने किया है। ठीक है, आगे देखिए, और ये तो मैं आप लोगों को बता ही दी कि baag o bahar चार दरवेशों में है, ठीक है, चार पार्ट में, चार खंड में है, ठीक है। 1802 में कॉलेज की तरफ से उस किताब पर Meer Aman को 500 रुपये का इनाम मिला। ये जो उन्होंने Meer Aman dehlavi ने baag o bahar नाम का किताब लिखे, baag o bahar नाम का किताब लिखने पर 1802 में उनके फॉर्ट विलियम कॉलेज से, किधर गया फॉर्ट विलियम कॉलेज से उनको 500 रुपये का इनाम मिला, जो कि इतना अच्छे तरीके से शब्द, शब्दों को सजाकर उन्होंने baag o bahar नाम का किताब लिखा था, ठीक है। और बहुत ज़्यादा फेमस हो गए Meer Aman dehlavi baag o bahar नाम का किताब लिखकर, ठीक है। तो ये हो गया Meer Aman dehlavi के बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। इतना ही जानना था आप लोगों को। अब चलिए ज़रा समझते हैं baag o bahar नाम की इस दास्तान को, ठीक है। देखिए इसमें होता क्या है कि एक बादशाह रहता है, ठीक है, याद रखिएगा बादशाह रहता है। कहाँ का बादशाह रहता है? तो वो चीन माचीन का बादशाह रहता है। चीन माचीन कोई मुल्क है, वहाँ का वो बादशाह रहता है। और उसका एक बेटा रहता है, यानी कि उस, उस चीन माचीन का शहजादा, ठीक है। तो एक दिन बादशाह की तबीयत ख़राब हो जाती है, तो वो अपने छोटे भाई को बुलाता है, ठीक है, और कहता है कि देखो मेरा जो बेटा है, यानी कि तुम्हारा जो भतीजा है, ठीक है, बादशाह का छोटा भाई जो है उस शहजादा का क्या लगेगा, चाचा ही ना लगेगा, और वो उसका भतीजा, ठीक है। बादशाह क्या करता है, अपने छोटे भाई को बुलाता है और कहता है कि मेरा जो बेटा है, यानी कि इस मुल्क का शहजादा है, वो अभी छोटा है, अभी वो इस सल्तनत पर राज करने के लायक नहीं है, वो इस गद्दी के लायक नहीं है, ठीक है। तुम क्या करो, मैं तुमको अपना गद्दी सौंपना सौंपता हूँ, मैं तुमको बादशाह बना देता हूँ, ठीक है। और जब मेरा बेटा बड़ा हो जाएगा, जब मतलब इस मुल्क का शहजादा हुक्म करने के लायक हो जाएगा, तो तुम क्या करना, उसको बादशाह बना देना, ठीक है, उसको अपनी गद्दी सौंप देना, ठीक है। और इस तरह कहकर बादशाह मर जाते हैं, मतलब उनका इंतकाल हो जाता है। और असली कहानी यहीं से शुरू होता है, जब बादशाह का इंतकाल हो जाता है तो, ठीक है। अगर बादशाह का इंतकाल नहीं होता तो ये, ये सारी चीज़ें होती भी नहीं, ठीक है। तो देखिए जब बादशाह का इंतकाल हो जाता है तो उसका जो चाचा रहता है, अब क्या बन जाता है, मतलब शहजादा का जो चाचा रहता है वो बादशाह बन जाता है वहाँ का, ठीक है, और हुक्म करने लगता है। धीरे धीरे शहजादा जो है वो बड़ा होता है और एक दिन ऐसा भी आता है कि वो उस सल्तनत के लायक हो जाता है, उस गद्दी के लायक हो जाता है, अब वो सल्तनत पर राज करने के लायक हो जाता है। अब बात आती है गद्दी सौंपने की। अब चाचा जान को तो गद्दी देनी पड़ेगी शहजादे को, क्योंकि उस शहजादा का जो पिता थे, जो कि बादशाह थे, वो कहकर मरे थे कि तुम क्या करना, जब मेरा बेटा क्या हो जाए, बड़ा हो जाए, इस गद्दी के लायक हो जाए, तो तुम गद्दी सौंप देना, ठीक है। अब चाचा जान जो है उनके दिल में लालच आ जाती है, वो उस गद्दी को सौंपना नहीं चाहते हैं, वो चाहते हैं कि उसी मुल्क पर वही राज करे, शहजादा राज ना करे, ठीक है। तो अब वो क्या करते हैं कि वो अपने प्रिय नौकर को बुलाते हैं, ठीक है, जिसका नाम रहता है मुबारक, और बोलते हैं कि जाओ और मेरे जो मेरा जो भतीजा है, यानी कि जो शहजादा है, उसको क्या कर दो, कत्ल कर दो, क्योंकि मैं उसे अपनी गद्दी नहीं देना चाहता हूँ, मैं ही इस मुल्क पर राज करना चाहता हूँ, ठीक है। उसके दिल में जो चचा जान है उनके दिल में बहुत ज़्यादा नफरत आ जाता है उस शहजादे के प्रति, लालच की वजह से, ठीक है। तो मुबारक पता है क्या बोलता है कि देखिए अगर आप कत्ल करवा देंगे अपने भतीजे को तो आपकी बदनामी होगी, लोग सोचेंगे कि आप जो है एक चाचा ने एक भतीजे की कत्ल कर दी सिर्फ गद्दी के लालच में, और इस तरह आप, आपकी चारों तरफ बदनामी होगी। कौन बोला? उसका नौकर बोला बादशाह से, चचा जान से। तो वो जो बादशाह है वो मतलब बात समझे और उनको अच्छा भी लगा अपने नौकर का बात, बोले कि हाँ ये बात सही बोल रहे हो तुम। तो फिर वो जो मुबारक है यानी कि नौकर जो है वो बोले, मुबारक बोला कि देखो एक मेरी सलाह मानिए, आप मेरे साथ शहजादे को कहीं दूर जंगल में भेज दीजिए और मैं कहीं दूर जाकर शहजादे को जंगल में छोड़कर चला आ जाऊंगा, और इस तरह आप बहाना भी बना देंगे और अपने जनता से, अपने आवाम से बोल देंगे कि जो शहजादा है वो गया था शिकार करने और उधर ही उसको जानवर खा गया या फिर भटक गया, कोई सुराग नहीं मिल रहा है, ठीक है, और इस तरह आपकी बदनामी भी नहीं होगी। तो बादशाह को ये बहुत बात जो है वो पसंद आई, ठीक है। तो बोले बादशाह कि ठीक है तुम कल रवाना हो जाना, निकल जाना, ठीक है। तो अगले दिन जो मुबारक है यानी कि बादशाह का जो नौकर है वो शहजादे को लेकर रवाना हो जाता है, यानी कि जंगल में चला जाता है। कहीं दूर जाने के बाद जो है मुबारक शहजादे से कहता है कि देखो जो तुम्हारा चचा है वो तुमको मार देना चाहता है, वो तुम्हारे जान के पीछे पड़ गया है, तुमको वो कत्ल कर देना चाहता है सिर्फ गद्दी की लालच में। वो नहीं चाहता कि तुम उस मुल्क का, चीन माचीन मुल्क का तुम बादशाह बनो, और इसलिए वो तुमको कत्ल करने के लिए मुझको चुना था, ठीक है। लेकिन मैं उनसे ये बोला कि मैं उसको जंगल में ले जाकर छोड़ दूंगा और वहीं पर बोल आप बहाना बना दीजिएगा कि आ, मतलब जो शहजादा है उसको जानवर चीर पड़कर खा गए या फिर रास्ता भूल गए, ठीक है, और इसलिए मैं तुमको यहाँ पर लाकर बता रहा हूँ। तो देखिए वो जो मुबारक है, जो नौकर है, भले ही बादशाह का नौकर है, लेकिन हेल्प किसकी कर रहा है, मदद किसकी कर रहा है, शहजादे की, ठीक है। वो मुबारक बोलता है कि मैं देख रहा हूँ कि जो तुम्हारे वालिद थे यानी कि जो पुराने वाले बादशाह थे वो ये कहकर मरे थे, ये कहकर इंतकाल हुआ था उनका कि जब तुम इस गद्दी के लायक हो जाए तो चाचा जान तुम्हारी तुम्हारी उस गद्दी को तुमको सौंप दे, ठीक है, और इस मुल्क का बादशाह बना दे। लेकिन तुम्हारे चाचा जो है वो लालच में आकर तुमको कत्ल कर देना चाहते हैं और इसलिए मैं तुम्हारी मदद करूँगा, ठीक है। कौन बोलता है? मुबारक बोलता है। और फिर बोलता है शहजादे से कि चलो मैं तुम्हें जिन्नातों का बादशाह के पास लेकर जाता हूँ जिसका नाम है मलिक सादिक। क्या नाम रहता है? मलिक सादिक। देखिए यहाँ पर लिख दे रही हूँ, मलिक सादिक, ये जिन्नातों का बादशाह रहता है। वो मुबारक बोलता है कि चलो मैं तुम्हें मलिक सादिक के पास लेकर चलता हूँ। जो मलिक सादिक रहते हैं ना वो तुम्हारे वालिद यानी कि जो पुराने वाले बादशाह जो मर गए उनके मतलब ये दोनों दोस्त रहते हैं, तुम्हारे वालिद यानी कि तुम्हारे पिताजी और ये जो मलिक सादिक जो है ये एक दूसरे के दोस्त रहते थे पहले, ठीक है। तो मैं उनके पास तुम्हें लेकर जाऊँगा तो ज़रूर मलिक सादिक जो है वो तुम्हारी मदद करेंगे और तुम्हें तुम्हारी गद्दी दिलाने में मदद करेंगे, चचा जान से छुटकारा दिलाने में तुम्हें मदद करेंगे, ठीक है। तो क्या हुआ कि शहजादा मान गया और मुबारक के साथ चला गया मलिक सादिक के पास, ठीक है। मतलब रास्ते में जा रहा था, मुबारक लेकर शहजादे को जा रहे थे मलिक सादिक के पास, ठीक है। तो मलिक मुबारक बोले कि देखो अब हम अपने मंजिल के बहुत करीब है, अब हम मलिक सादिक के पास पहुंचने वाले हैं, ठीक है। तो शहजादा बोला कि मुझे तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, यहाँ पर तो सब कुछ खाली दिखाई दे रहा है। तो क्या जो है मुबारक है वो अपने झोले में से निकाला और एक सुलेमानी सुरमा लगाया शहजादे की आंख में। और जैसे ही वो सुलेमानी सुरमा लगाया जो है ना, शहजादे को मतलब जिन्नातों का वो महल दिखने लगा, मतलब भूत प्रेत सब कुछ दिखाई देने लगे, ठीक है। फरिश्ते, मतलब फरिश्ते तो नहीं, मतलब जिन्नात दिखाई देने लगे जो भी वहाँ पर थे, ठीक है। तब वो बोला कि हाँ अब मुझको दिखाई दे रहा है, ठीक है, सुलेमानी सुरमा लगाने के बाद, ठीक है। तो अब मुबारक कहाँ गया, लेकर मलिक सादिक के पास गया शहजादे को, और देखा कि वहाँ पर जितने भी हैं मलिक सादिक जो है वो जिन्नातों का तो बादशाह रहते हैं, तो उनके जितने भी मंत्री हैं वो बैठे रहते हैं, और जो मलिक सादिक है वो अपने मतलब तराई बिछी रहती है, तराई मतलब चट बिछी रहती है, और उसके बाद से अपने सोफे पर मतलब अपने गद्दी पर जो मलिक सादिक हैं वो बैठे रहते हैं, ठीक है, बड़ी शान से बैठे रहते हैं, ठीक है। तो जाता है मुबारक जो नौकर रहता है और वो सारा वाक़या बताता है मलिक सादिक को कि देखिए ये जो है शहज़ादा इसका मतलब चाचा है, इसके जान के पीछे पड़ गया है, इसको गद्दी नहीं देना चाहता, इसको किसी भी तरह कत्ल कर देना चाहता है, ठीक है। तो मलिक सादिक जो है वो शहज़ादे को बुलाया और कहा कि मैं तुम्हारी मदद ज़रूर करूँगा, ठीक है, मैं तुम्हारी मदद करूँगा, लेकिन तुम्हें भी मुझे मेरी एक काम करनी होगी। जब तुम मैं हमारी ये काम कर दोगे ना, तब मैं ऐसा हो ही नहीं सकता कि मैं तुम्हारी ये मदद करूँ, ठीक है। अब ये जो मलिक सादिक रहता है वो एक मदद मांगता है, किससे, वो शहजादे से, कि अगर तुम ये मेरा काम कर दोगे तो मैं तुम्हारा ये गद्दी दिलाने में दिला दूंगा, ठीक है, तुम्हारे चाचा से छुटकारा दिला दूंगा, ठीक है। तो जो है शहजादा है वो कहता है कि ठीक है आप बताइए, मतलब जो मुबारक रहते हैं वो बोलते हैं कि हाँ बिल्कुल शहजादा तैयार है आपकी काम को करने के लिए, ठीक है। तो जो मलिक सादिक रहते हैं वो निकालते हैं एक अपने जेब में से, ठीक है, एक फ़ोटो निकालते हैं, पर्चा निकालते हैं, और उसमें एक लड़की की फ़ोटो रहती है जो कि वो बहुत खूबसूरत लड़की रहती है। और मलिक सादिक बोलते हैं कि जाओ इस लड़की को ढूंढ कर किसी भी हाल में मेरे पास लेकर आओ, ठीक है। और जैसे ही शहजादा उस लड़की को देखता है ना, वो बेहोश हो जाता, बेहोश होने होने हो जाता है, क्योंकि वो बहुत खूबसूरत रहती है लड़की, ठीक है। तो मलिक सादिक एक धमकी देते हैं कि अगर ये लड़की ऐसे मत देखो, अगर ये लड़की तुम मेरे पास नहीं लेकर आए, ये लड़की बहुत खूबसूरत है, अगर उधर ही लेकर रह गए या फिर मेरे पास नहीं लेकर आए तो मतलब मुझसे बड़ा दुश्मन कोई नहीं होगा, ठीक है, किसी भी हाल में इस लड़की को मेरे पास लेकर आना है, ठीक है। कौन बोला? मलिक सादिक बोला शहजादे से। तो शहजादा ले लिया उस फ़ोटो को, ठीक है, फ़ोटो ही बोलिए ना, वो फ़ोटो ही रहता है, इमेज रहता है पर्चा पर, ठीक है, ले लेता है और सात साल तक उस लड़की को ढूंढने में गंवा देता है। उस लड़की ढूंढता ही रहता है, ढूंढता ही रहता है, कभी इधर भटकता है। मुबारक और शहजादा ये दोनों मिलकर क्या करते हैं, उस लड़की को ढूंढते रहते हैं सात सालों तक। सात साल बीत जाता है और सात साल के बाद जब वो मुबारक और शहजादा एक मुल्क में जाते हैं, ठीक है, उस मुल्क में वो बहुत ही सुनहरा मुल्क रहता है, वहाँ पर सब चीज़ मतलब एक नई चहल पहल वहाँ पर दिखाई देती है, ठीक है। तो वहाँ पर जाने के बाद वो देखते हैं कि वहाँ पर एक हिंदुस्तानी भिखारी है, ठीक है, क्या है, एक हिंदुस्तानी भिखारी। देखिए यहाँ पर दो देश की बात हो रही है, एक चीन माचीन की और एक हिंदुस्तान की, ठीक है, याद रखिएगा क्वेश्चन पूछता है कि कितने देशों की बात हो गई है, तो चीन माचीन और हिंदुस्तान की, ठीक है।
तो यहाँ पर जो है वो भिखारी, हिंदुस्तानी भिखारी रहता है, वो भीख मांगता रहता है, ठीक है, लेकिन उसको भीख देने वाला कोई नहीं रहता है, कोई भीख देता ही नहीं है। तो जो शहजादा है वो देखता है कि ये जो भिखारी है उस वक्त से भीख मांग रहा है और कोई इसको भीख ही नहीं दे रहा है, ठीक है। तो क्या करता है शहजादा जाकर और मतलब तरस आता है उस भिखारी पर, उसको एक अशरफी दे देता है। और भिखारी भीख लेकर पता है क्या कहता है कि खुदा तेरा भला करे, शायद तुम मुसाफिर है, इस मुल्क का नहीं है, ठीक है। और दुआएं भी देता है कि खुदा तेरा भला करे, जो भी इच्छा है वो तुम्हारी पूरी हो, ठीक है। और कह कर जाने लगता है। लेकिन जो शहजादा रहता है वो कहता है कि सात सालों से मैं जिसको ढूंढ रहा हूँ वो तो मिल ही नहीं, मेरी इच्छा पूरी ही नहीं हो रही है, ठीक है। और जो भिखारी रहता है वो दुआ देकर जाने लगता है, ठीक है। लेकिन जो शहजादा रहता है और मुबारक रहता है, ये दोनों उस भिखारी का पीछा करते हैं, पीछे पीछे जाते हैं भिखारी का, और देखते हैं भिखारी जो है वो एक महल के पास जाता है, जो कि टूटा फूटा महल रहता है और उसके बाद से मतलब खंडर हो गया रहता है वो महल, ठीक है। लेकिन जो है शहजादा है उस महल को देखकर ये सोचता है कि ये महल कितना खूबसूरत होगा जब ये नया होगा, तब सबसे सुनहरा ये महल होगा, ठीक है। तब जो भिखारी के भिखारी बोलता है उस महल से एक, उस महल में एक औरत रहती है, उस औरत से भिखारी बोलता है कि लो किसी नेक इंसान ने क्या किया है, मुझे भीख दी है, उससे मैं क्या खरीद कर लाया हूँ, तुम्हारे लिए कपड़े खरीद कर लाया हूँ, खाना बनाने वाला सारी चीज़ लेकर आ गया हूँ, ठीक है, लो तुम कपड़े पहन लो और उसके बाद से ये खाना बना कर दो, मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुई कि किसी नेक इंसान ने मुझे भीख दी। और ये सुनकर ना शहजादे को मतलब बहुत खुशी महसूस हुई और उसको लगा कि मुझे मतलब दस पंद्रह और अशरफी उस भिखारी को दे देना चाहिए, ठीक है। और सुनिए ज़रा, उस औरत, उस सॉरी उस महल से जब औरत निकल कर आई, ठीक है, जब औरत निकल कर आई तो देखकर शहजादे और मुबारक चौंक ही गए, ठीक है, क्योंकि क्योंकि वो जो औरत थी वही लड़की थी जिसका फ़ोटो मलिक सादिक ने दिया था। शहजादे ने उस फ़ोटो यानी कि इमेज को निकाल कर उस लड़की के चेहरे से मिलाए तो बिल्कुल वो वही लड़की थी, ठीक है। अब जो है शहजादा उस लड़की को देखकर इतना खूबसूरत थी कि बेहोश हो गया, वहीं पर बेहोश हो गया। अब जल्दी जल्दी जो मुबारक है यानी कि बादशाह का जो नौकर है वो उसका हाथ पैर मतलब क्या करने लगा, मलने लगा कि किसी तरह इसको होश आए। ये देखकर वो लड़की जो है औरत है वो भी आ गई वहाँ पर, वो भिखारी भी आ गया और वो सारे लोग होश में लाने की कोशिश करने लगे। जब शहजादा होश में आया, ठीक है, तो जो वो भिखारी रहता है उस महल के अंदर लेकर जाता है, उसको बैठाता है, ठीक है। अब लड़की मतलब कोने में चली जाती है, ठीक है, और वहाँ पर अब वो जो भिखारी है वो पूछता है शहजादे से कि बताओ तुम्हारा माजरा क्या है, ठीक है, तुम क्यों यहाँ पर आए हो, ठीक है। तो वो जो रहता है मतलब शहजादा वो वही फ़ोटो निकाल कर दिखाता है जो कि मलिक सादिक ने दिया रहता है और वो बोलता है कि मैंने इस फ़ोटो को, अब ये नहीं बताता है कि जिन्नातों का बादशाह ने मुझे ये फ़ोटो दिया है इस लड़की को ढूंढ कर लाने के लिए, ये नहीं बताता है, झूठ बोल देता है। बोलता है कि इस फ़ोटो को मैंने किसी सौदागर से लाखों रुपए में खरीदा है, ठीक है, और इस लड़की की तलाश में हूँ जो कि आज मुझे यहीं पर मिल गई, ठीक है। ये बातें सुनकर भिखारी बोला, पता है क्या बोला कि ये जो लड़की है ये मेरी बेटी है और मेरी जो बेटी है बहुत ज़्यादा मुसीबत में है, कोई इससे निकाह करने वाला नहीं है, कोई इससे शादी करने वाला नहीं है। अब ये जो भिखारी है ये अपना कहानी बताने लगा कि मैं एक, मैं जिस शहर में रहता था उस शहर में हमारा जो ख़ानदान था वो रईस था, हम लोग खुशकिस्मत फैमिली थे और इसी परिवार में मेरी ये बेटी हुई, वही लड़की, ठीक है। वो बेटी हुई बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी, उसके खूबसूरती के चर्चे चारों तरफ फैल गए थे, ठीक है। वो पूरी दुनिया में एक अकेली खूबसूरत लड़की थी, उसके जैसा खूबसूरत लड़की कोई नहीं था, ठीक है। और मेरी बेटी की इसी खूबसूरती की चर्चा चारों तरफ फैल गई थी और एक शहजादे ने इसी चर्चा को सुना था और वो ठान लिया था कि मेरी बेटी से वो शादी करेगा। अब वो जो शहजादा है वो अपने वालिद से बोला, अपने पिताजी से बोला जो कि वो बादशाह थे, ठीक है। अब बादशाह मेरे पास आए, ठीक है, और मतलब वो भिखारी अपना कहानी बता रहे हैं तो वो बोलेगा ना, तो बादशाह जो है वो मेरे पास आए और उन्होंने कहा कि अपनी बेटी का शादी मेरे बेटे से करा दीजिए, ठीक है। तो मैं भी क्या कर दिया, मान गया, अपनी बेटी का शादी बादशाह के बेटे से कराने के लिए तैयार हो गया। शादी की तैयारियां धूमधाम से होने लगी और उसके बाद यहीं पर आप लोगों का ये चैप्टर कंप्लीट होता है। इसके बाद आप लोगों को इसके आगे कहानी नहीं बताया गया है, ठीक है। तो यहीं पर आप लोगों का जो चैप्टर है ये कंप्लीट होता है, ठीक है। अब जरा इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर को समझते हैं। पहले ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट। अब चलिए जरा इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर को देख लेते हैं। देखिए स्टार्ट होता है आप लोगों का सवाल आप बताएं से, यानी कि आप लोगों को बताना है। सबसे पहला सवाल है कि baag o bahar का ताल्लुक किस सिन्फ से है। देखिए मैं शुरू में ही बताई थी कि आप लोगों को याद रखना है कि baag o bahar जो है वो एक दास्तान है। देखिए क्वेश्चन भी पूछ दिया है कि baag o bahar का ताल्लुक किस सिन्फ से है, तो baag o bahar का ताल्लुक दास्तान से है, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। दूसरा सवाल है baag o bahar किसकी तसनीफ़ है, ठीक है। तो baag o bahar जो है मेरा Meer Aman dehlavi की तसनीफ़ है। तसनीफ़ का मतलब होता है क्रिएशन। तो baag o bahar किसने लिखा है, तो Meer Aman dehlavi ने ही लिखा है। तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। तीसरा सवाल है baag o bahar कहाँ लिखी गई, तो baag o bahar जो है वो फोर्ट विलियम कॉलेज में लिखी गई, ठीक है। चार नंबर सवाल है baag o bahar किसकी किताब का तर्जुमा है, किस किताब की तर्जुमा है, ठीक है। baag o bahar जो है वो किस किताब से ट्रांसलेट किया गया है, तो वो chahardarvesh नाम का किताब था जिसको उर्दू में ट्रांसलेट कर दिया गया, जिसका नाम रख दिया गया baag o bahar। तो baag o bahar नाम का जो किताब है वो chahardarvesh का तर्जमा है, ठीक है। अब आगे बढ़िए, पाँच नंबर सवाल है baag o bahar पर मुसन्निफ़ को कितने रुपए का इनाम मिला। baag o bahar पर जो राइटर हैं, ठीक है, लिखने वाले हैं, इनको कितने रुपए का इनाम मिला, तो पाँच सौ रुपये का इनाम मिला, ठीक है। छः नंबर सवाल है कि baag o bahar का सन अशात बताएं, ठीक है। baag o bahar नाम का जो ये किताब था ये कब इसकी इसको प्रकाशित किया गया, तो अठारह सौ चार में प्रकाशित किया गया, ठीक है। सात नंबर सवाल है baag o bahar में कितने दरवेशों की वाक़ात को बयान किया गया है, तो baag o bahar में चार दरवेशों, चार दरवेशों, देखो यहाँ पर लिख दी हूँ, चार दरवेशों के वाक़ात को बयान किया गया है, ठीक है। आठ नंबर सवाल है कि किसकी ख्वाहिश पर मीर अमन ने baag o bahar जैसी किताब तर्जुमा किया, ठीक है, किसकी ख्वाहिश पर, तो वो थे जॉन गिलक्रिस्ट। जॉन गिलक्रिस्ट थे, इन्हीं की ख्वाहिश थी कि chahardarvesh जो किताब है इसको उर्दू में ट्रांसलेट कर दिया जाए, और इन्हीं की ख्वाहिश पर मीर अमन ने उर्दू में ट्रांसलेट किया जिसका नाम रख दिया गया baag o bahar, ठीक है।
चलिए 9 नंबर सवाल है, इस इक़्तिबास में किन किन मुल्कों का जिक्र है। ठीक है, ये जो आप लोग अभी पढ़े baag o bahar नाम का चैप्टर, इसके ये आप लोग एक पार्ट पढ़े ना, एक अंग पढ़े, एक दरवेश, चौथा दरवेश था। ठीक है, तो इसमें कितने मुल्कों की मतलब चर्चा की गई है। ठीक है, तो दो मुल्कों, दो मुल्कों की, एक चीन माचीन और दूसरा हिंदुस्तान में आप लोग को बताई थी। ठीक है, एक चीन माचीन की बात की गई है मुल्क की और एक हिंदुस्तान मुल्क की। ठीक है, तो ये हो गया आंसर। 10 नंबर सवाल है कि शहजादे के वालिद और मुल्क मलिक सादिक के दरमियान क्या रिश्ता था। शहजादे के वालिद यानी कि जो शहजादा था उनके पिताजी और मलिक सादिक के बीच क्या रिश्ता था, तो वो था दोस्ती का रिश्ता। ठीक है, 11 नंबर सवाल है, शहजादा फ़कीर को कितनी अशरफिया दिया। शहजादा जो है उस फ़कीर को, हिंदुस्तानी जो फ़कीर था उसको कितना रुपया दिया, कितना अशरफी दिया, तो एक अशरफी दिया। ठीक है, 12 नंबर सवाल है, अंधे फ़कीर का ताल्लुक किस मुल्क से था। ठीक है, अंधा जो फ़कीर था, जो कि हिंदुस्तानी फ़कीर था, तो वो उसका ताल्लुक हिंदुस्तान से ही था। ठीक है, वो हिंदुस्तानी फ़कीर आप लोग कहानी में भी दे दिया है। ठीक है, अब बात आती है मुख्तसर गुफ्तगू की, 4-5 सेंटेंस में लिखने वाली की बात। सबसे पहला सवाल है, मुबारक शहजादे को उसके चचा से निजात दिलाने के लिए क्या मशवरा देता है। जो मुबारक रहता है बादशाह का नौकर, उसके चचा से छुटकारा पाने के लिए क्या मतलब ये क्या मशवरा देता है। वो बोलता है कि चलो मैं तुम्हें जिन्नातों के बादशाह मलिक सादिक के पास लेकर चलता हूँ, जो कि तुम्हारे पिताजी के वो दोस्त थे और वो तुम्हारी चचा से निजात दिलाने में मदद करेंगे। ठीक है, दूसरा सवाल है, सफ़र पर रवाना होने से पहले मुबारक ने बाज़ार से कौन सी चीज़ें ली। ठीक है, देखिए सफ़र पर जाने से पहले मुबारक ने इत्र खरीदा, नजूर खरीदा, ठीक है, दो चीज़ें खरीदी और भी बहुत सारी चीज़ें, तोहफा भी खरीदे। ठीक है, किसको देने के लिए, मलिक सादिक के लिए। ठीक है, तीसरा सवाल है, सुलेमानी सुरमे की क्या खूबी थी। सुलेमानी सुरमे की यही खूबी थी कि इसको लगाने के बाद आप भूत जिन्नातों को देख सकते हैं। ठीक है, जब वो शहजादे की आंख में मुबारक ने सुलेमानी सुरमा लगाया तो वो जिन्नातों को भी देख पा रहा था। ठीक है, 4 नंबर सवाल है, मुबारक मलिक सादिक से किस मकसद के तहत मिलने गया। जो मुबारक है वो मलिक सादिक के पास किस मकसद से, किस चीज़ के लिए मिलने गए। ठीक है, तो वो मलिक सादिक के पास इसलिए मिलने गए ताकि जो शहजादा है, शहजादे के चाचा से छुटकारा मिल जाए। ठीक है, जो शहजादे को उसके चाचा आ, मतलब उसका कत्ल कर देना चाहते थे, उससे छुटकारा पाने के लिए और उसकी गद्दी वापस दिलाने के लिए जो है ना मुबारक मलिक सादिक के पास गए थे। 5 नंबर सवाल है, मलिक सादिक ने शहजादे की मदद के लिए कौन सी शर्त रखी। जो जिन्नातों का बादशाह था मलिक सादिक, ये शहजादे को मदद करने के लिए अपनी कौन सी शर्त रखी। तो उसने रखा, उसने एक फ़ोटो निकाल कर दिया, इमेज निकाल कर दिया और उसने कहा कि अगर तुम इस लड़की को ढूंढ कर लाओगे तो मैं भी तुम्हारी क्या करूँगा, मदद कर दूंगा और तुम्हारे चाचा से छुटकारा दिला दूंगा। तो यही शर्त थी। ठीक है, पाँच नंबर सवाल, छः नंबर सवाल है कि शहजादा फ़कीर की बेटी को देखकर क्यों बेहोश हो गया। शहजादा जो है वो फ़कीर की बेटी को देखकर इसलिए बेहोश हो गया कि वो जो लड़की थी वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी। ठीक है, 7 नंबर सवाल है, मलिक सादिक ने शहजादे को किस बात की ताकीद की थी। ठीक है, यानी कि मलिक सादिक जो जिन्नातों के बादशाह है, उन्होंने शहजादे को किस बात की ताकीद, किस बात की धमकी दिए थे। तो वो इस बात की धमकी दिए थे कि ये जो लड़की है फ़ोटो में, वो लड़की बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, इसकी खूबसूरती पर मत जाना, इसको किसी भी हाल में मेरे पास ला कर देना, अगर तुम इसको लेकर रह गए तो समझ जाना मुझसे बड़ा दुश्मन कोई नहीं होगा। ठीक है, यही बात की धमकी दिए थे। आठ नंबर सवाल है, फ़कीर ने अशरफ़ी लेकर शहजादे से क्या कहा? तो फ़कीर जो है अशरफ़ी लेकर शहजादे से यही कहा कि खुदा तेरा भला करे, तू शायद मुसाफिर लगता है, तू इस मुल्क का नहीं है। ठीक है, नौ नंबर सवाल है कि पूरे मुल्क में फ़कीर की बेटी की शोहरत क्यों थी? तो पूरे मुल्क में फ़कीर की बेटी की शोहरत इसीलिए थी क्योंकि वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी, पूरी दुनिया में वो एक अकेली खूबसूरत लड़की थी। ठीक है, अब देखिए तफसीली गुफ्तगू यानी कि लंबा चौड़ा आंसर लिखने वाला एक दो पेज का। पहला सवाल है कि शहजादे के सफ़र का हाल अपनी ज़ुबान में लिखिए। ठीक है, शहजादे का सफ़र का हाल मतलब शहजादा किस तरह उनके साथ कौन कौन सी घटनाएँ हुई, ये सारी चीज़ बताना है। तो आप लोग शुरू से लिखिएगा। शहजादे का जो वालिद है, बादशाह थे, उनका इंतकाल, वो जब इंतकाल होने वाला था तो अपने छोटे भाई को बुलाकर बोले कि अभी जो है ना शहजादा छोटा है, अभी हुक्म करने के लायक नहीं है, जब वो बड़ा हो जाएगा तो तुम, मैं तुमको गद्दी सौंप रहा हूँ, तुम उसको गद्दी सौंप देना। ठीक है, और ये कहकर मर गए। जब बड़े बड़ा हुआ शहजादा तो वो जो चाचा थे वो गद्दी नहीं सौंपना चाहते थे और उसको कत्ल करवा देना चाहते थे, और कत्ल करवाने के लिए वो मुबारक को बुलाए। मुबारक बोला कि आप अगर कत्ल करवा देंगे, जो भी मैं बताई लंबा चौड़ा उसको आप लोग लिख लेंगे। ठीक है, दूसरा सवाल है मुबारक ने शहजादे के लिए कौन सी खिदमत अंजाम दिए? ठीक है, मुबारक ने कौन कौन सी शहजादे की मदद की, शहजादे की कौन कौन सी मदद की? तो पहली मदद तो ये की कि उसका कत्ल नहीं किया, कत्ल करने से बचा दिया। ठीक है, मुबारक ने जब चाचा जान ने मुबारक को बुलाया था कि जाओ भतीजे को मेरे कत्ल कर दो, तो मुबारक ने वहाँ पर भी रोका था कि अगर आप कत्ल करवा देंगे तो आपकी बदनामी होगी। ठीक है, तो वो लेकर चला गया जंगल में। ठीक है, और जंगल में ले जाने के बाद एक और मदद की, वो क्या थी कि जिन्नातों के बादशाह मलिक सादिक के पास लेकर गया। ठीक है, तीसरा सवाल है मीर अमन को baag o bahar पर क्यों इनाम मिला? यानी कि मीर अमन जो है वो baag o bahar किताब लिखे, इस पर उनको इनाम में क्यों मिला? क्योंकि ये जो बा, baag o bahar नाम का ये किताब लिखे थे, जो ट्रांसलेट किए थे, ये बहुत खूबसूरत लफ्ज़ों में इस्तेमाल किए, इसको बहुत अच्छे तरीके से खूबसूरती से सजा कर लफ्ज़ों का यूज़ किए थे, जिसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा किताब मशहूर हो गया। उसके साथ साथ Meer Aman dehlavi भी मशहूर हो गए, फेमस हो गए, और इसके वजह से फॉरेस्ट विलियम कॉलेज से उन्हें पाँच सौ रुपये का इनाम मिला। ठीक है, आगे बढ़िए। चार नंबर सवाल है baag o bahar हिंदुस्तानी तहजीब व तमद्दुन से आ, मेल खाती है या नहीं, वजाहत कीजिए। ये जो baag o bahar, baag o bahar नाम का कहानी है, इसमें मतलब ये हिंदुस्तानी तहजीब से मेल खाती है कि नहीं? तो जी बिल्कुल मेल खाती है। ठीक है, इसको लंबा चौड़ा आप लोग कर कर लिखिएगा। ठीक है, पाँच नंबर सवाल है baag o bahar की नस्र की क्या अहमियत है? baag o bahar जो है इसकी क्या अहमियत है इस किताब की, इसमें जो कहानी बताई इसकी क्या अहमियत है, आप लोगों को सारी चीज़ें लंबा चौड़ा कर कर लिखना है। ठीक है, तो इसी के साथ आप लोगों का चैप्टर नंबर सिक्स क्वेश्चन आंसर के साथ कंप्लीट होता है। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर तो बनता है, वीडियोज़ को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।